Hello friends, kaise hai aaplog? उम्मीद करता हूँ अच्छे और shurakshit honge. Friends, csc digipay ke taraf se ek bahut hi badi update nikal kar aayi hai hum sabhi csc vles ke liye. Friends, aj se kuch dino pehle digipay mein domestic money transfer ko lekar kayi sari dikkate aa rahi thi, jaise ke digipay mein domestic money transfer work nahi kar raha tha. Aur friends, jin vles ke digipay mein domestic money transfer work kar raha tha unke khate se balance deduct ho ja raha tha, lekin money transfer nahi ho raha tha. Friends, digipay ke is technical error को देखते हुए सीएससी ने अब digipay के इस technical error को ठीक कर दिया है। और friends, सबसे बड़ी गुड न्यूज़ तो ये है कि इस technical error को ठीक करने के साथ साथ सीएससी के तरफ से उन वीएलईस के खाते में बैलेंस को भी रिफंड किया जा रहा है जिनका बैलेंस डिडक्ट हो गया था domestic money transfer के दौरान। तो friends, अगर आपका भी digipay में domestic money transfer के दौरान आपके खाते से बैलेंस डिडक्ट हुआ था तो आप उस बैलेंस को कैसे अपने खाते में वापस करवा सकते हैं, उसके लिए friends आपको सबसे पहले अपने सिस्टम से digipay के पुराने वर्जन को अनइंस्टॉल करना है। उसके बाद friends, अब आपको अपने सिस्टम पे digipay के लेटेस्ट वर्जन यानी 6.7 जो कि विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए है और digipay वर्जन 6.9 जो एंड्रॉयड मोबाइल के लिए है उसे इंस्टॉल कर अपने बैलेंस को रिफंड करवाना है। Friends, एक और बात मैं आपको बता दूं कि digipay के इस लेटेस्ट वर्जन को आज ही लॉन्च किया गया है। और friends, digipay के इस लेटेस्ट वर्जन के बारे में हमें यही बताया जा रहा है कि जितने भी ग्लिचेस और टेक्निकल इशू आ रहे थे उसे digipay के इस वर्जन में ठीक कर दिया गया है। तो friends, मैं भी इसे अपने सिस्टम पे इंस्टॉल करके देखूंगा कि digipay का ये वर्जन सच में वैसे ही काम करता है जैसे हमें बताया गया है। उसके बाद मैं अपने आने वाले वीडियो में digipay के इस वर्जन का रिव्यू भी दे दूंगा। तो I hope friends आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो। तो friends, video को लाइक और अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ में शेयर करना ना भूलें। और friends, अगर आप चैनल में नए हैं और हमारे इस चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी ना भूलें। मिलते हैं friends अपने अगली वीडियो पे किसी और अच्छे टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए shurakshit रहे और एक दूसरे की मदद करते रहे। जय हिंद दोस्तों।